हेलो दोस्तों मेरा नाम है मोहित और आप देख रहे हो स्टार क्रिएशन्स मैं आज मैं आपके लिए एक नया टॉपिक लेके आए हूँ आज के उड़ों में लोग बात करने वाले एशियंट लिट्रेचर यानि की प्राचिन सहीत्य कि जो मारे सहीत्य हैं वो कौन-कौन से हैं और उनको लिखने वाले कौन-कौन थे ठीक है तो स्टार करते हैं फर्स्ट हमार पास अस्टा ध्याई अस्टा ध्याई जो सहीत्य है उसके जो राइटर है जो उसके लेखक थे वो ए पानीनी ठीक है पानीनी तो पाणिनी ने जो मारा प्राचिन साहित ते अश्टा ध्याई है उसको लिखा था उसको रचित किया था ठीक है तो दूसरा है मारपास महाभारत तो महाभारत को वेदव्यास ने लिखा था ठीक है तो महाभारत के जो लेखक थे वो ये थे वेदव्यास आगे बढ़ते हैं तीसरा मार पास है रामायन तो जो मारी रामायन है रामायन को मारे बाल मी की जीने लिखा था ठीक है बाल मी की जीने रामायन की रचना की उसको लिखा ठीक है आगे बढ़ते हैं अगला मार पास है रामचरित मानस तो जो मारी रामचरित मानस है उसको तूलसी दास जीने लिखा है ठीक है तूलसी दास जीने लिखा है आगे बढ़ते हैं अगला मार पास है अर्थ शास्त्र जो मारा मौरे काल के दोरान लिखा गया था ठीक है जो अर्थ शास्त्र है उसके जो लेखक है जो उसके रचाईता है वो है चानक्य है ठीक है चानक्य है तो चानक्य है ने अर्थ शास्त्र को लिखा है ठीक है अगला जो साैत्य देहां मुद्राराक्षस और देविचंदर गुपतम प्ले यानि की जो नाटक होता है तो इसकी जो रचना है जो इसके लेखक है वो यह है मार पास विशाखा दत तो विशाका दस ने मुद्रा राक्षस और देवी चंद्र गुप्तम प्ले इसको लिखा अगला है मार पास बुद्ध चरित और सोद्राधन बुद्ध चरित और सोद्रानन्द इस तरह पढ़ सकते हैं इसको अगला है मार पास बुद्ध चरित और सोद्रानन्द सारी पुत्र प्राकरण तो ये कंप्लीट एक नाम है कि बुद्ध चरित और सोद्रानन्द सारी पुत्र प्राकरण इसके जो लेका किते हैं वो ये मार पास अश्वगोश ठीके अगला है मार पास कुमार संभव माल विकागनी मित्र मेगजूत रगुवंच अभिज्ञान शकुन विक्रमाव सियाम तो इन सभी की जो रचना है वो काली दास्ची ने की थी ठीके अगला है मार पास प्रया प्रवमीता सुत्र और माध्यमिक सुत्र ठीके तो इनकी जो रचना है वो नागर जुन्ने की थी ठीके नागर जुन्ने प्राप्रमीता सुत्र और माध्यमिक सुत्र की रचना की थी अगला है मार पास प्रिया दर्शी का नागानंद और रथावली इसकी जो रचनाय वो हर्ष वर्धन ने की थी अगला है मार पास व्रिहंत सहींता और पंच चिद्धानती का इसकी जो रचनाय वो वरा मिहीर ने की थी अगला है मार पास दस कुमार चरित इसकी जो रचनाय वो दांडी ने की थी अगला है मार पास सोपना सवदत यह हमारा प्रथम पूर्ण नाटक था ठीक है अगला है मार पास व्रिहं सिद्धानत या व्रिहं सिद्धानत ठीक है जो एक गणित की किताब है जो एक book of mathematics है ठीक है व्रिहं सिद्धानत एक गणित की किताब है इसकी जो रचनाय वो ब्रहम गुप्त ने की थी आगे मार पास हर्ष चरित और कादंबरी जिसकी जो रचना है वो बाण भटने की थी नेक्स्ट मार पास प्रित्वी राज रासो इसकी जो रचना की थी जो उसके लेखक थे वो है चंद्रबर्दाई तो चंद्रबर्दाई ने प्रित्वी राज रासो जो उमारा प्राचिन साहिते उसकी रचना की थी अगला है मार पास इंडी का ठीक है अगला है जो वो है इंडी का तो जो इंडी का प्राचिन साहिते हैं उसकी जो लेखक थे वो है मार पास म्रीच कटी कम ये प्राचिन साहिते इसके जो लेकक थे वो शुद्रक तो शुद्रक ने म्रीच कटी कम यो मारा प्राचिन साहिते उसकी रचना की थी कीरितार जुनिए ठीक है कीरितार जुनिए ठीक है ठीक है तो इसकी जो रचना है वह पहर भी ठीक है या भरा भी ठीक है जिस तरह से आप लोग प्र liters आउन कर सकते हैं इस तरह से आप कह सकते हो ठीक है तो जो इसका Englishman वाद वो इस तरह से है जो लेखा का नाम है B-H-A-R-A-W-I ठीक है तो इसको भारावी भी पढ़ सकते हैं या भारावी ठीक है या भार भी ठीक है या बहर भी ठीक है तो उन्होंने कीरातार जुनिए यह जो प्राचिन साहिते है इसकी जो र प्रसिद्ध है बहुत यदा लोगप्री है ठीक है पंचतंतर अब ऐसा कोई भी नहीं होगा जिसने बच्पन में पंचतंतर की कहानिया है वो सुनी ना हो पढ़ी ना हो या जो मारा दूर दर्शन है उसके ओपर कभी देखी ना हो ठीक है जो 90 वाले केट है हमने तो सबसे जाधा पंचतंतर की कहानिया ही देखी है क्योंकि उस टाइम ब्लैक और वाइट टीवी जोते थे और डीडीवान ही आता था दूर दर्शन ही आता था ठीक है तो उस पे पंचतंतर की कहानिया भी दिखाई चाती थी तो जो पंचे दंतर है उसकी जो रचना है वो विष्णु स्वर्मा ने की थी विष्णु शर्मा तो इन चीदों को ध्यान भी रखो ये अग्जाम में आते हैं कई बारी पूछा भी जाता है ठीक है तो बीड़ वाले जो स्टूवेंट है वो तो थोड़ा ध्यान से देखे क्योंकि ये पूछा जाता है हूँ के आगे बढ़ते हैं अगला मार पाज सूर्य सिद्धांत तो जो सूर्य सिद्धांत से उसके जो लेकग ते वह आरे भाट Protect ठीक है आरे भाटने सुर्य सिद्धांत को लिखा था उसकी रचना की थी, ठीक है, अगला है मार पास, प्रियाग प्रशस्ती, प्रियाग प्रशस्ती, इसकी जो रचना है वो हरी सेन ने की थी, ठीक है, तो हरी सेन ने प्रियाग प्रशस्ती की रचना की थी, या वो उसके लेखक थे, अगला है मार पास वरियत कथा मंजरी वरियत कथा मंजरी इसके जो लेखकते वो मार पास शे मेंदर ठीक है अगला है मार पास कामजुत्र तो जो कामजुत्र है उसके जो लेखकते वो है मार पास वासेया यन ठीक है वासेया यन अगला है मार पास इसके जो लेखक ते वह हमार पास सुबंधर ठीक है सुबंधर या सुबेंदर ठीक है तो अगला हमार पास कावे मिमांसा ठीक है कावे मिमांसा इसके जो लेखक है वह हमार पासे राजशेकर तो राजशेकर ने उमारा प्राजियन साहिते कावे मिमांसा उसकी रचना की उसक अगला है मार पास प्रित्वी राज विजे तो इस प्राचिन साहिते के जो लेखक ते वह मार पास जैनक तो जैनक ने प्रित्वी राज विजे जो मारा प्राचिन साहिते उसको लिखा उसकी रचना की अगला है मार पास नंबर 28 पे राज तरिंगनी ठीक है राज तरिंगनी तो इस प्राचिन साहिते की जो लेकक है वो मार पास कलहन ठीक है तो कलहन ने राज तरिंगनी की रचना की या वो उसके लेकक थे अगला है मार पास गीत गोविंद गीत गोविंद तो इस प्राचिन साहिते की रचना करने वाले जो लेकक थे वो है जैदेव तो जैदेव ने गीत गोविंद जो मारा प्राचिन साहिते उसकी रचना की अगला है किर्ती कौमुदी किर्ती कौमुदी इस प्राजियम साहिते के जो लेखके वो है मारपास सोमदेव ठीक है सोमदेव अगला मारपास कथा सौध सागर कथा सौध सागर इसके भी जो लेखके वो सोमदेवी है ठीक है तो सोमदेव का नाम इसमें दो बार ये भी आ चुका है एक बार शाद और आएगा भी ठीक है तो आके बढ़ते हैं भी अगला हमार पास है कल्प सूत्र ठीक है कल्प सूत्र तो जो कल्प सूत्र है उसके जो लेकक थे वो हमार पास भद्र बाहु ठीक है भद्र बाहु तो भद्र बाहु ने कल्ब सुत्र की रचना की वो उसके लेखक थे अगला हमार पार योग सुत्र तो योग सुत्र हमारे पतंजली ने दिया था ठीक है तो ये दो चीजे तो आप ध्यान में रखना ही रखना कि एक है मारा पंचेतंतर और एक है योग सूतर ठीक है क्योंकि दोनों ये बहुत जादा फेमस है बहुत जादा प्रसीद्ध है ठीक है तो जो पंचेतंतर है वो तो मारे विश्णू सहरमा जी ने दिया एकदम से याद आजागा कि योग को आप पतंजली से रिलेट कर सकते हो ठीक है तो ये एक तरह से ट्रिक भी होगी आपके लिए अग्जाम में बहुत ज्यादा यूसफुल होगी तो अगला हमार पास कवी राज मार्ग कवी राज मार्ग तो इस प्राजियों साहित्ते के जो नितिक वाक के अमरित इसके जो लेकदे वो भी सौमदेव हे ठीक है तो सौमदेव ने यह आपे तीन हमारे प्राचिन जो शाहित्ते वो लिखे हैं ठीक है पहला था उनका किर्थी कौमुदी फिर था कठा सौथ सौथ सागर और तीसरा था ये नीतिवाक के अम्रित तो सोमदेव ने तीन बड़े हमार पास जो प्राचिन साहिते वो लिखे हैं ठीक है और जो लास्ट है हमार पास जो लास्ट प्राचिन साहिते मेरी लिस्ट में यहां पर मेरे पास दिया है वो है मनु सम्रिती मनु सम्रिती तो इसके जो लेखांगे वो है मनु ठीक ह तो यह थे हमार पास 36 महत्व पुरुन प्राचिन साहिते ठीक है यानि कि 36 Important Asian Literature With Their Writers तो ऐसी मैं उमीद करता हूँ कि आपको यह वाली वीडियो यूसफुल लगी होगी और आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा और आपके जो Competitive Exam में उसमें आपको help मिलेगी तो सबसे बहले तो उस वीडियो को पूरा देखने की try करना ठीक है अगर एक बार में आपको समझ नहीं आएगा तो दो बार देख लेना तीन बार देख लेना ठीक है क्योंकि यह आपके benefit के लिए बनाई जा रही है तो जो मैं महनत कर रहा हूँ आप सबी के लिए तो आप उसका अगर अच्छे से मुझे response दोगे तो आपको भी benefit होगा और मुझे भी benefit होगा कि आपके response देखके क्या पता मुझे और ज्यादा motivation आए और मैं और ज्यादा effort करू और और भी ज्यादा जो अच्छी वीडियोज है उसको बनाने में मैं successful हो जाऊँ ठीक है तो सबसे पहले वीडियो को पूरा देखना वीडियो को like और share करना और चैनल को अगर अभी तक subscribe नहीं किया है तो please channel को subscribe कर देना ठीक है और Hindi grammar के PDF के लिए आप मुझे WhatsApp मैसेज कर सकते हो या Facebook ठीक है तो आज की वीडियो में हम लोग इतना ही करेंगे